हेलो एवरीवन, मैं हूं बालाराम और आज हम डिस्कस करेंगे चैलेंजेस टू political parties के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट या सीबीएसई बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यह चैनल टोटली सोशल साइंस के ऊपर डेडिकेटेड है। दोस्तों, चैलेंजेस टू political parties यानी कि राजनीतिक दलों की चुनौतियाँ। मॉडर्न डेमोक्रेसी में राजनीतिक दलों की चुनौतियाँ हैं, इसके बारे में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। The first challenge is lack of internal democracy within political parties. There is a tendency in political parties towards concentration of power in one or few leaders at the top. Parties do not keep membership registers, do not hold organizational meetings and do not conduct internal elections regularly. Ordinary member of the party do not know what happens inside the party. यानी कि पॉलिटिकल पार्टियों की अंदर का लोकतंत्र मजबूत नहीं है, क्योंकि register मेंटेन नहीं हो पाते हैं, रेगुलरली इंटरनल इलेक्शंस भी नहीं ऑर्गेनाइज हो, हो पाते हैं। इसके अलावा जो ऑर्डिनरी मेंबर हैं उनको दल के अंदर क्या चल रहा है इसके बारे में जानकारी नहीं हो पाते हैं। कोई अगर दल के विरुद्ध कुछ बोलते हैं उस व्यक्ति का दल में रहना मुश्किल होता है, दल उसे बाहर का रास्ता दिखाते हैं। Second challenge is dynastic succession, यानी कि परिवारवाद या वंशवादी उत्तराधिकार। वंशवादी उत्तराधिकार यानी कि Dynastic succession की वजह से किसी भी ऑर्डिनरी पार्टी वर्कर्स का टॉप पोस्ट में जाना एक प्रकार नामुमकिन है। हमें देखने को मिलता है एक राजनीतिक दल और राजनीतिक दल का जो टॉप पोस्ट है एक परिवार के जो मेंबर हैं उसे आसानी से मिल जाता है। ठीक है, इस तरह बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे देश में या विदेशों में भी हैं। Dynastic succession डेमोक्रेटिक कंट्री और राजनीतिक दलों में ठीक नहीं है, क्योंकि इससे ऑर्डिनरी पीपल अपना जो कार्यशैली के हिसाब से अपना टॉप पोस्ट में पहुंच नहीं पाते हैं। The third challenge is money and muscle power in parties. Political पार्टियों में मनी एंड muscle power का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होते हैं। किसी भी political party अपना पॉलिटिकल पार्टियों का जो खर्चा है उसे चलाने के लिए पैसों और बाहुबली लीडर को आगे बढ़ाते हैं, यानी कि उस दल से उसे टिकट दिया जाता है। पॉलिटिकल पार्टियां चुनाव जीतने के लिए पैसा और बाहुबल को अग्राधिकार देते हैं, यानी कि पॉलिटिकल पार्टियां जिस कैंडिडेट्स के पास पैसा और बाहुबल है उसे प्रमोट करते हैं और चुनाव लड़ने के लिए मौका दिया जाता है। पैसा और बाहुबल का इस्तेमाल से फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होना कई बार मुश्किल हो जाते हैं। Fourth challenge is maximum political parties Do not offer a meaningful choice. In some countries, there are many political parties, but they have no different ideologies. In modern times, political parties reduce their ideological differences. In these situations, common people uh, do not find a alternative for better government. उदाहरण के हिसाब से हम इंग्लैंड का एग्जाम्पल दे सकते हैं। इंग्लैंड में दो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, लेबर पार्टीज और कंजर्वेटिव पार्टीज, लेकिन इस दोनों पार्टी के अंतर में बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंसेस नहीं है। भारत में भी हमें देखने को मिलता है अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टियां होने के बाद भी आइडियोलॉजिकल जो डिफरेंसेस है वो ज़्यादा ना होने के वजह से, जनता के सामने ऑप्शन ना होने के वजह से कोई भी नेता अगर कोई दूसरा पॉलिटिकल पार्टी से कोई और पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करते हैं फिर भी उसे चुनाव जीतने को मौका मिल जाता है। तो ये था राजनीतिक दलों की चुनौतियाँ। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें ताकि हर अपडेट आपको मिलते रहे। धन्यवाद।